सूशल मीडिया इंफ्लूएंसर नीतू बिष्ट ने अपनी बेहन पूनम बिष्ट के साथ सोशल मीडिया यान की यूट्यूब चानल पर अपने 25 मिलियन सब्सक्राइबर्स पूरे कर लिये हैं ये बहुत बड़ा मौका था नीतू और उनकी बेहन पूनम के लिए जिसको सेलिबरेट किया है लकन ने अपने खास अंदाज में लकन रावत ने हाल ही में एक विडियो को शेयर किया जिसमें उनोंने अपनी पतनी नीतू और साली साहिबा पूनम को सेप्राइज दिया जी हाँ 25 मिलियन पूरे होने पर लकन रावत ने बड़ा सेप्राइज प्लान किया था अपनी बीवी नीतू के लिए और इस खास मौके पर लखर ने अपने तरीके से एक सेलिब्रेशन का महल बना कर रख दिया नीतू बिश्टो और पूनम ने दोनों ने ही बहुत ज़ादा मेहनत की है अपने चानल के लिए और इसी को देखते हुए लखर ने दोनों को बहुत अच्छा गिफ्ट भी दिया लेकिन ये क्या नीतू की इतनी बड़ी खुशी और उस खुशी में कहीं पर भी ससुराल वाले शामिल नहीं जी हाँ लोगों ने इस बात को नोटिस किया कि जस तरीके से इन लोगों ने एक सेलिब्रेशन का महौल बना दिया था और अब तो दुनिया को ये भी पता है कि नीतू का अपने ससुराल वालों से पैच अप हो चुका है तो ऐसे में नीतू की इतनी बड़ी खुशी में ससुराल का एक भी आदबी मौजूद क्यों नहीं था ऐसे तमाम तरह के सवाल सोशल मीडिया पर किये जा रहे हैं इसी के साथ उनने अपनी बीवी को बड़ा सिर्प्राइस देने के साथ ही एक बड़ा सा केक भी रखा था जिस पर लिखा हुआ था यूट्यूब 25 मिलियन फामिली और इस खास मौके पर सबने मिलके केक भी काठा लेकिन इन सारी खुशियों में ससुराल वालों को ना दे कर लोग तमाम तरह के सवाल कर रहे हैं लोग अभी भी ये मान रहे हैं कि नीटू का जो दिखावे के लिए है वो ससुराल वालों से रिष्टा फिलाल ठीक हुआ है लेकिन असल जिंदगी में नीटू ने अभी भी अपने ससुराल वालों से दूर यहां बनाई हुई है अब लोगों के इन कॉमेंट्स पर लोगों के इस राय पर क्या है सच्चाई वो तो लखन और नीटू ही बता सकते हैं फिलाल तो जिस तरीके से नीटू ने इतनी बड़ी खुशी जाहिर की है सेलिबरेट किया है इस पर क्या कहना चाहते हैं और आप खास कर लखन ने जिस तरीके से नीटू की खुशियों को डबल कर दिया इस पर जो भी आपकी राय है हमारी कॉमेंट सेक्शन में आकर ज़र झाल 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 झाल